हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय हिंद। मैं रोहित कुमार आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े education channel wifistudy which is part of Unacademy. तो बच्चों शाम के छह बज चुके हैं और आप जुड़ चुके हैं रोहित सर के साथ, जहां आज देखोगे बिल्कुल एक अलग लेवल की क्लास। तो सर आज क्या पढ़ाने वाले हैं या क्या बताने वाले हैं, थंबनेल देखिए कई सारे बच्चों को ये लगेगा कि सर आज पढ़ाई होगी या कुछ और डिस्कशन होगा। बच्चे पढ़ाई होगा, कोई डिस्कशन नहीं होगा, बिल्कुल याद रखना। कुछ बच्चों को दिमाग में लग रहा होगा कि सर आज पढ़ाएंगे कि चर्चा करेंगे कि, कि सिलेबस बताएंगे, क्या करेंगे। <clears throat> बिल्कुल पढ़ाई करेंगे, परेशान मत होना, कुछ भी ऐसा चीज नहीं होगा। बिल्कुल आपके दिमाग में चल रहा होगा कि सर क्या क्या कोई एडवर्टाइजमेंट करेंगे, कहीं नहीं। बिल्कुल बच्चे हम लोग पढ़ेंगे, परेशान नहीं होना है, ठीक है। चलो ये रहा, मैंने शेयर कर दिया अपने ग्रुप में ताकि और सारे बच्चों को पता चल सके। आज मैं आपके सामने बताने वाला क्या हूं, हम लोग फॉर्म भरते हैं डीआरडीओ का, हम लोग भरते हैं ssc का, हम लोग भरते हैं इसका इसका। तो क्या सर ssc की तैयारी से बिल्कुल अलग है? आज ssc के सवाल बनाने के बाद आपको एक आइडिया लगेगा कि सर हमारा सिलेबस बिल्कुल वही है। हम लोग सिलेबस पर वर्क नहीं करते, प्रॉब्लम यही है। अगर हम लोग सिलेबस को देख लें, सिलेबस को पढ़ें, अच्छे से देखें सिलेबस को, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बिल्कुल याद रखना, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आज 8 अगस्त 1942, आज ही के दिन भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था और आज ही एक बैच शुरू हो गया अनअकैडमी पे इंडियन ज्योग्राफी को लेके ssc फाउंडेशन कोर्स। जिसने ज्वाइन किया उनको पता होगा कितना मजा आया होगा आज। अगर आप तक अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो आज इंट्रोडक्शन लेक्चर था बच्चे, आज इंट्रोडक्शन था। मंडे से, मंडे को पहली क्लास होगी, मंडे को पहली क्लास होगी, तो मिस मत करना। अभी भी आपके पास 2 दिन टाइम है, पहली क्लास से हमें ज्यादा समझ में आता है, ठीक है। कुछ बच्चे तो यही बोल रहे थे कि आज प्रचार, मोनिका बिल्कुल पढ़ाई होगी, परेशान मत रहना, कोई प्रचार प्रसार नहीं होगा, कोई प्रचार प्रसार नहीं होगा, बिल्कुल पढ़ाई होगा, ठीक है, बिल्कुल पढ़ाई होगा, कोई प्रचार प्रसार नहीं होगा। और रेलवे साइंस का भी क्लास शुरू हुआ था दोपहर में 2 से 3, 2 से 3। प्रचार प्रसार की बात करें तो हमारे 3 लेक्चर आपको देखने को मिलता है अनअकैडमी पे। कौन कौन? तो देखने को मिलता है दोपहर एक बज बाई ग्यारह बजे, दोपहर क्या सुबह बोले, मॉक टेस्ट ssc के लिए मिलता है आपको रात दस बजकर पांच मिनट पे, और एक मिलता है पांच बजकर पैंतीस मिनट पे करंट अफेयर्स। अब देखो मेरी बात समझना कि अगर मैं ssc की तैयारी करूं सर, तो ssc की तैयारी करने के बाद कौन कौन से एग्जाम हमारे लिए बिल्कुल आसान होगा। पहला delhi police की सिलेबस देखो, 50 सवाल करंट अफेयर्स के हैं। अगर मैं ssc की तैयारी करूंगा तो क्या ये delhi police हमारे लिए आसान होगा या नहीं होगा, जरा बताना कमेंट बॉक्स में।
आसान होगा ना? अरे 50 सवाल सीपीओ में आते हैं, 50 सवाल, 50 सवाल आपके delhi police में पूछे जा रहे हैं। यानी ssc की तैयारी करने से हमारा delhi police आसान हो जाएगा, delhi police बिल्कुल आसान हो जाएगा। यहीं आप देख लो, बिहार पुलिस फॉरेस्टर की वैकेंसी आई है, बिहार पुलिस फॉरेस्टर की वैकेंसी आई है। यहां भी अगर हम ssc ज्वाइन करते हैं, ssc क्लास करते हैं, तो यहां भी आपको 15 जनरल gk और फिर आपको साइंस के सवाल देखने को मिलते हैं 50, यानी ये भी आसान हो जाएगा आपके लिए। और एक एमपी व्यापम jail prahari की वैकेंसी आई है, जो यहां भी जनरल नॉलेज के 40 सवाल हैं, जनरल नॉलेज के 40 सवाल और 40 सवाल साइंस के, यानी 80 सवाल आपको एमपी व्यापम jail prahari में देखने को मिलेगा। 80 gk, इंग्लिश भी है, यानी ssc की तैयारी करने से हमारा delhi police, एमपी व्यापम आसानी से। तिवारी जी इतना गुस्सा काहे का? नहीं इतना गुस्सा काहे का जरा बता दो आप। नहीं इतना मतलब लाल पीला हो जाना। Who was the first deputy speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो अगर मैं बात करें लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष की तो एम अनंत अनंत सैनम अयंगर। अब जरा बताना लोकसभा प्रथम लोकसभा के जो उपाध्यक्ष थे उनकी चर्चा किस आर्टिकल में की गई है? उनकी चर्चा किस आर्टिकल में की गई, किस अनुच्छेद में की गई है? जल्दी रजनी केसरी जी जरा बताना, सीएचएसएल या सीजीएल देने जाओगे तो कितने सवाल मिलेंगे आपको gk के? 25 या 50 या 100 या 75? तो किस आर्टिकल में चर्चा की गई लोकसभा के उपाध्यक्ष की? तो सर चाहे अध्यक्ष की बात करें उपाध्यक्ष की बात करें, article number 93, article number 93 is right. Colour दिख रहा है ना? कलर दिख रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं है दिखने में? आर्टिकल नंबर 93। एक सवाल और बनता है कि सर उपाध्यक्ष अपना रेजिग्नेशन किसको फेंकेगा? तो प्रथम अध्यक्ष अपना रेजिग्नेशन इस्तीफा उपाध्यक्ष को, उपाध्यक्ष अपना अध्यक्ष को, गिव एंड टेक का काम करेगा। क्या करेगा? गिव एंड टेक का। यानी पहले अध्यक्ष की बात करें तो गणेश वासुदेव मावलंकर और उपाध्यक्ष की बात करें तो एम अनंत सैनम अयंगर, एम अनंत सैनम अयंगर। लोकसभा स्पीकर को बहुत पावर, बहुत ताकत दिया गया हमारे संविधान में। पहला ताकत क्या है कि सर ज्वाइंट सेशन की अध्यक्षता, ज्वाइंट सेशन की अध्यक्षता कौन करेगा? तो ज्वाइंट सेशन की अध्यक्षता करेगा हमारा लोकसभा स्पीकर। मनी बिल, कोई भी बिल मनी बिल है, ये कौन डिसाइड करेगा? कहां आपको ब्लॉक किया गया है? क्यों ऐसे ऐसे बातें बोलते हो कि ब्लॉक किया गया, बताओ जरा। हम्म, ठीक है, तो मनी बिल 110, कोई भी बिल मनी बिल है, ये डिसाइड कौन करेगा? स्पीकर ऑफ लोकसभा करेगा, बिल्कुल याद रखना। सवाल नंबर दो कहता है कसीदा is a type of embroidery that is famous in which Indian state. कसीदा एक प्रकार की कढ़ाई है जो भारत के किस राज्य में प्रसिद्ध है? पंजाब, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर, राजस्थान। सवाल नंबर दो, जल्दी। हाँ वही सोच रहे हैं ब्लॉक कर दें उसे, अच्छा रहेगा। नहीं, अगर मैं एम्ब्रॉयडरी की बात करूं, ये आपके लिए टाइमर रहा। अच्छा टाइमर देना भूल गए थे, ओके my mistake. कसीदा एक प्रकार की कढ़ाई है जो भारत में जम्मू कश्मीर से संबंधित है। कहां से? जम्मू कश्मीर से संबंधित है, ये याद रखना। अभी देखोगे आप तो वो जो कढ़ाई करती है ना, बिल्कुल जो पश्मीना शॉल देखते हो आप, पश्मीना शॉल, पश्मीना शॉल में जो कढ़ाई हुए होता है वो आप देख सकते हो। तो कश्मीरी कढ़ाई कसीदा का उपयोग तीरों और नमाजों के साथ साथ जम्मू और कश्मीर में स्टॉल के लिए किया जाता है। जो महिलाएं अपने स्टॉल ओढ़ती हो, ठंड के दिनों में आप स्टॉल यूज करती होंगी फीमेल लोग, ये देखो स्टॉल में, या फिर नमाज, जो नमाज अदा करते हैं बैठकर, उन पर कढ़ा जाता है। ये कसीदा आप देख सकते हो, ये कसीदा है, ये देख सकते हो। अरे बात समझ में क्लियर? स्टॉल यूज करती हैं फीमेल्स, उन्हें पता होगा, उसी में यूज किया जाता है कसीदा। सवाल नंबर तीन, डीआर ये डीआरडीओ, ssc, रेलवे सबके लिए है। बताओ जल्दी सवाल नंबर तीन क्या होगा? करती हूं, अच्छा। अनटचेबल किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? तो अनटचेबल किताब की बात करें तो ये लिखा गया था मुल्क राज आनंद के द्वारा। आप लगाओगे, पता है क्या लगाओगे? B R Ambedkar. वाह, B R Ambedkar, Gandhi ji, Gandhi ji, Rakesh ji. आप सवाल को लेके घर जाएंगे या जवाब को लेके घर जाएंगे, सो बता दो बच्चे।
मुल्क राज आनंद अनटचेबल किताब की बात करें तो किसके द्वारा लिखी गई थी? ये मुल्क राज आनंद के द्वारा लिखी गई थी। अब ये देखो, ये सवाल कहां आएगा, जितने सारे gs बेस्ड पेपर हैं सब में देखने को मिलेगा। सर अगर हरिजन कहते हम, हरिजन कहते तब गांधी जी, बहिष्कृत भारत सभा, बहिष्कृत की बात करते तब अंबेडकर साहब करते, ब्रोकन विंग की बात करते, ब्रोकन विंग की बात करते तब हम सरोजनी नायडू की बात करते, तब सरोजनी नायडू की बात करते। अनटचेबल किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? मुल्कराज आनंद के द्वारा लिखा गया। तो Untouchable is a novel by Mulk Raj Anand published in 1935। Untouchable 1935 में प्रकाशित मुल्क राज आनंद का एक उपन्यास है जो छुआछूत यानी आर्टिकल नंबर कितना, सत्रह, सत्रह में छुआछूत यानी अस्पृश्यता की चर्चा है, अस्पृश्यता की चर्चा है। ठीक है, आई बात समझ में। सवाल नंबर चार कहता है dash from Bihar is a GI tagged food item. Bihar का डैश एक जीआई टैग खाद्य पदार्थ है, क्या होगा ये आपके लिए? जल्दी एक बार लिंक को कॉपी करके शेयर करो जरा बच्चों, जरा क्या होगा? बिहार वालों को तो पता होगा सिलाव खाजा खाए हो ना कभी? सिलाव खाजा खाए हो कि नहीं खाए हो? खाए हो? अच्छा, देखे हो सिलाव खाजा, ओके। ये देखो ऐसा दिखता भैया। चेन्नई सर कौन प्रोवाइड कराता है पता है? चेन्नई में ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस रजिस्ट्री होता है। चेन्नई में भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री ने बिहार के नालंदा जिले की पारंपरिक मिठास सिलाव खाजा को जीआई टैग प्रदान किया है। क्या दिया है? जिलाई जीआई टैग प्रदान किया है। मधुबनी पेंटिंग को भी मिला है, याद रखना बिहार में मधुबनी पेंटिंग को भी मिला है, मधुबनी पेंटिंग को भी प्रदान किया गया है। नहीं, मोनिका होगी इस क्लास में जो लीची लीची कहते हुए लीची का सीजन पार हो गया, यानी शाही लीची को भी मिला है, शाही लीची को भी मिला है, याद रखना। किसे? शाही लीची को भी मिला है। तो इतने सारे चीजें हैं जो बिहार के लिए। सबसे पहला दार्जिलिंग, दार्जिलिंग टी को जीआई टैग का दर्जा दिया गया था। ठीक है, नहीं खाया, ओहो, चलो कतरनी राइस, क्या बात है। भारत में कोविड नाइनटीन महामारी का पहला मामला किस तिथि को सामने आया था? सवाल नंबर पांच। भारत में कोविड नाइनटीन महामारी का पहला मामला किस तिथि को देखने को मिला था? तो ये था तीस जनवरी को देखने को मिला था। कहां? केरल में। तीस जनवरी को देखने को मिला था केरल में, याद रखना। तीस जनवरी को भारत ने केवल में कोविड नाइनटीन के अपने पहले मामले की सूचना दी, जो तीन फरवरी तक तीन मामले बढ़ गए थे। तीन फरवरी तक तीन मामले बढ़ गए थे। अगस्त में हम टॉप कर गए हैं, अगस्त में हम टॉप कर गए हैं बच्चे, याद रखना। अगस्त में स्थिति ऐसी कि टॉप कर गए हैं। कब मामला देखने को मिला था? सारे छात्र चीन के वुहान से आए थे, इसलिए ये देखने को मिला था। आठ मई 2020 तक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय कहता है कि बावन हजार छप्पन हजार तीन सौ बयालीस, और अभी डेटा देखें तो अभी हम टॉप कर गए हैं। अभी कितने पे हैं? टॉप कर गए, बिल्कुल याद रखना बच्चे, लिस्ट में टॉप कर गए हैं। Which country has decided to import VVPAT from India from elections? किस देश ने चुनाव के लिए भारत से वीवीपैट आयात करने का फैसला किया है? South Africa, Kenya, Nigeria, Namibia. सवाल नंबर सिक्स, जल्दी। लॉर्ड लिटन और रिपन दोनों चेंज हो गया, अपना नाम बदल लो और डेटा भी बदल लो। नामीबिया, तो नामीबिया बच्चे भारत से वीवीपैट आयात करने का फैसला किया है। कौन? नामीबिया। कौन? नामीबिया, याद रहेगा ना। अच्छा ये बताओ जरा सा कमेंट बॉक्स में, अफ्रीका महादेश में, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला देश, most populous country, populous country कौन है? अफ्रीका महादेश में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला देश कौन सा है? जल्दी।
अफ्रीका महादेश में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला देश। भाई नया सोच, कंप्यूटर क्लास किसके लिए बताओगे तब तो। अगर मैं बात करूं अफ्रीका कॉन्टिनेंट में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला देश नाइजीरिया है। क्या है? नाइजीरिया, ठीक है। तो वीवीपीएटी एक विशिष्ट मशीन है जिसका उपयोग चुनावों में यह सत्यापित करने के लिए किया जाता है कि नागरिक का वोट सही डाला गया है कि नहीं। वीवीपीएटी का फुल फॉर्म क्या होगा? Voter verifiable paper audit trail. ये इसके फुल फॉर्म है, ये इसके फुल फॉर्म है, ठीक है। तो वीवीपीएटी मशीन उम्मीदवार के नाम और संबंधित चुनाव चिन्ह वाली एक पर्ची को प्रिंट करती है और स्वचालित रूप से एक सील बॉक्स में छोड़ देती है। ये सात सेकंड तक दिखाई पड़ता है जो वोट देते हैं। कितने? सेवन सेकंड तक, सात सेकंड तक। सबसे छोटा दिन कब अनुभव किया जाता है? When is the shortest day observed? सबसे छोटा दिन कब अनुभव करते हैं? ट्वेंटी फर्स्ट जून, ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर, इक्कीस मार्च या बाईस सितंबर। आज सात बजे तक क्लास है बच्चे आपकी। सबसे छोटा दिन बाईस दिसंबर को अनुभव करते हैं, सबसे बड़ा दिन इक्कीस जून को, इसीलिए इक्कीस जून को हम योग दिवस मनाते हैं। इक्कीस जून को योग दिवस मनाते हैं, याद रखना। बाईस दिसंबर को सबसे छोटा और इक्कीस मार्च बाईस सितंबर को क्या करेंगे? Day is equal to N. यानी सर क्या बता दिया आपने, D is equal to N, day और नाइट इक्वल होंगे, बराबर होंगे, बराबर होंगे। और एक क्वेश्चन आता है, जब आपको याद हो कल कराया था मैंने ज्योग्राफी में, कि भूमध्य रेखा पर, इक्वेटर पर सूरज साल में, वर्ष में कितनी बार सीधी चमकेगा? तो सर ट्वाइस, यानी दो बार भूमध्य रेखा पर चमकता है सूरज। कितने बार बच्चे? दो बार। कब कब? इक्कीस मार्च और बाईस सितंबर को सूरज खड़ी दिखेगा और पूरा चमकेगा भूमध्य रेखा पर। तो डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कैसे सोचते हैं, ठीक है। सवाल नंबर आठ, what is the nature of unemployment in agriculture in India? Bharat में कृषि में बेरोजगारी की प्रकृति क्या है? सवाल नंबर आठ।
नाइट्रेट अम्ल, हे भगवान, यहां बच्चा नाइट्रेट अम्ल क्यों क्यों याद कर रहे हो? भारत में कृषि में बेरोजगारी की प्रकृति क्या है? मौसमी, प्रच्छन्न, दोनों या कोई नहीं? किसी का जवाब नहीं दिखा अभी तक। बोथ सोना शर्मा जी जी, बोथ शुभम, मनीषा भी कह रही है बोथ, डेडमैन भी कह रहा है बोथ, स्वीटी भी कह रही है परछन। गलत हो गया बच्चे। क्या होगा? दोनों होगा। कैसे दोनों होगा? कै, देखो मौसमी मतलब क्या है? अभी बारिश, अभी क्या है? बारिश का दिन है, अभी आप अम्ब्रेला और रेनकोट बेचेंगे। जैसे बारिश कम होगा आप क्या करेंगे? आप बेरोजगार हो गए, आप बेरोजगार हो गए। अब आप क्या करेंगे? आप इंतजार करेंगे ठंडी आने का। जैसे कोल्ड का टाइम आए फिर आप ब्लैंकेट बेचना शुरू करते हो। जैसे ही कोल्ड कम होता है, सर्दी के मौसम कम होती है, आप ब्लैंकेट छोड़ देते हो, फिर बेरोजगार होते हो। गर्मी का मौसम आता है तो आप आइसक्रीम बेचते हो। ये मौसमी बेरोजगारी है। और परछन डिस्गाइज्ड भारत में तो भरा पड़ा है, ये भारत में ये भरा पड़ा है, खासकर किसमें? एग्रीकल्चर सेक्टर में। आई बात समझ में? तो ये दोनों होगा बच्चे, सीजनल भी और डिस्गाइज्ड भी, याद रखना, ठीक है। अच्छा, अनअकैडमी पर डिस्गाइज बताया था मैंने, तो मैंने डिस्गाइज बताया था तो ये आप ऑप्शन में बोथ नहीं था, आप ये नहीं देखा, फिर ये सीजनल भी नहीं था वहां पर, ये तो देखो ना कि अनअकैडमी पे मैंने क्या पढ़ाया। चलो अच्छी बात है, अनअकैडमी पे मैंने ये पढ़ाया, लेकिन डिपेंड करता ऑप्शन पे ना बच्चे, डिपेंड करेगा ऑप्शन पे ना, डिपेंड करेगा ऑप्शन पे, ये भी तो देखो, डिपेंड ऑप्शन पे करेगा ना, ये तो देख लो ना, ये तो देखोगे कि नहीं देखोगे। सवाल नंबर नाइन देखो, पोल टाइमर आपके सामने ये रहा। हाँ यार अब बताओ, तेईसवें एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप के बारे में कौन सा कथन गलत है, जल्दी बताओ। क्या हो गया? हंसी आ रही है बहुत, क्यों हंसी आ रही इतना, क्यों हंसी आ रही बताओ, क्यों हंसी आ रही इतना? यह दोहा में आयोजित किया गया था, भारत पदक तालिका में चौथे स्थान पर रहा है। क्या होगा?
बताओ। अरे गौरव पांडे जी पूरा देखो ना यार, मैंने क्या कहा था कि मौसमी में रेनकोट और छाते की बात करते हैं, देर से आते हो यही गड़बड़ होता है। पूरी वीडियो देखा करो, इसके बाद आप कमेंट्स करा करो, इसीलिए ना कमेंट्स को इग्नोर कर देते हैं। तेईसवें एथलेटिक चैंपियनशिप के बारे में कौन सा कथन गलत है? ये कथन गलत है, ऑप्शन नंबर थर्ड, दोहा में आयोजित किया गया था, बिल्कुल सही है। भारत पदक तालिका में चौथे स्थान पर रहा, जबकि बहरीन टॉप किया है। जापान पांच स्वर्ण, चार रजत, नौ कांस्य के साथ तीसरे स्थान पर था। भारत कितना जीता है? तो भारत की बात करें सर, एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2019 का आयोजन कतर के दोहा में किया गया। भारत तीन स्वर्ण, सात रजत, सात कांस्य के साथ चौथे स्थान पर रहा है। It's true, it's true. Next question की बात करें, Bahrain top the table with 11 gold, 7 silver and 4 bronze, जबकि वाइल्ड चाइना की बात करें तो चीन 10 स्वर्ण, 13 रजत, 7 कांस्य के साथ दूसरे स्थान पर, जबकि जापान 5 स्वर्ण, 4 रजत और 9 कांस्य के साथ तीसरे स्थान पर था। किस पे था? तीसरे स्थान पर था, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। सवाल नंबर 10 कहता है सर तापीय विद्युत परियोजनाओं के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही ढंग से मेल खाता है? सवाल नंबर 10, जल्दी। ताप विद्युत परियोजनाओं के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही ढंग से मेल खाता है? कावस गुजरात, जबकि ये सब के सब गड़बड़ है। कोरबा ये कहां चला जाएगा? छत्तीसगढ़। कहां चला जाएगा कोरबा? छत्तीसगढ़, याद याद रखना। सवाल नंबर 11, the Madras High Court lifted a temporary ban it had imposed on TikTok. What was TikTok? Madras उच्च न्यायालय ने टिकटॉक पर लगाए गए एक अस्थायी प्रतिबंध को हटा दिया। टिकटॉक क्या था? Social media app, video sharing app, video creating app, all of this, ये सभी। जल्दी। तलचर उड़ीसा, बिल्कुल।
क्या था? अरे टिकटॉक यूज किए हो ना, पूरा तो बैन कर दिया टिकटॉक भाई। सब था, सोशल मीडिया ऐप था। हम पहले वीडियो बनाते हैं, वीडियो शेयर करते हैं और फिर सोशल मीडिया ऐप भी है ताकि हम फॉलो, बोलते नहीं हमारे इतने फॉलोवर बढ़ गए, हमारे इतने फॉलोवर हैं, यानी ये क्या था? ऑल ऑफ दीज सभी था। क्या था ये? ऑल ऑफ दीज सभी था, याद रखना। सर टिकटॉक जिसे चीन में डॉइन के नाम से जानते हैं, लघु वीडियो बनाने और साझा करने के लिए एक आईओएस और एंड्रॉयड मीडिया ऐप है। एप्लीकेशन उपयोगकर्ताओं को तीन से पंद्रह सेकंड का छोटा वीडियो, म्यूजिक वीडियो, तीन से साठ सेकंड का लूपिंग वीडियो बनाने की अनुमति देता है। मद्रास हाई कोर्ट की मदुरई बेंच ने टिकटॉक से प्रतिबंध हटाने का फैसला किया था। सवाल नंबर बारह, Which is the second state to introduce the mid day meal scheme? Mid day meal योजना शुरू करने वाला दूसरा राज्य कौन है? तमिलनाडु, गुजरात, उत्तर प्रदेश, केरला। सवाल नंबर बारह, जल्दी जल्दी बताओ। मिड डे मील योजना शुरू करने वाला दूसरा राज्य कौन सा है? तो मिड डे मील योजना की बात करें तो क्या होगा? गुजरात। भाई दूसरा राज्य पूछा, पहला नहीं, याद रखना। आप लोग तमिलनाडु लगाओगे मुझे पता है, सवाल तो पढ़ते नहीं हो। कारण क्या है कि यहां पर देखोगे मिड डे मील, यहां देखोगे तमिलनाडु, तमिलनाडु टिक करोगे और बाद में सर पटकोगे। मैंने दूसरा पूछा, सेकेंड स्टेट पूछा बच्चे, मैंने दूसरा पूछा, पहला नहीं। ये तो देख लो, पहला तमिलनाडु है, पहला तमिलनाडु है, याद रखना। सबसे पहले भारत में तमिलनाडु राज्य में उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में तत्कालीन मुख्यमंत्री के कामराज के नेतृत्व में एक बाल एक बाल मध्याह्न योजना शुरू की गई थी। दूसरा पूछा, पहला नहीं, आपने पहला बताया। तो दूसरा की बात करेंगे, भारत सरकार ने पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को प्राथमिक शिक्षा को राष्ट्रीय पोषण सहायता कार्यक्रम शुरू किया। उन्नीस सौ चौरासी में एमडीएम योजना शुरू करने वाला गुजरात दूसरा राज्य था, दूसरा राज्य था। ठीक है, सवाल नंबर तेरह, Samjhauta Express runs between which of the following two stations? सवाल नंबर तेरह, जल्दी।
नई दिल्ली लाहौर के बीच समझौता एक्सप्रेस चलता है। किसके बीच चलता है समझौता एक्सप्रेस? नई दिल्ली और लाहौर के बीच, न्यू दिल्ली और लाहौर के बीच। समझौता एक्सप्रेस, जिसे आमतौर पर फ्रेंडशिप एक्सप्रेस कहते हैं, एक द्विसप्ताहिकी ट्रेन है, बुधवार और रविवार, जो दिल्ली और अटारी के बीच, भारत और पाकिस्तान के लाहौर के बीच चलती है। यह शुरू हुआ था किनवें समय? वाजपेयी जी के समय में, वाजपेयी जी के टाइम में, कार्यकाल में शुरू हुआ था, याद रखना, ठीक है। सवाल नंबर 14 कहता which of the following cricketer is included in the list of ICC hall of fame? कौन सा cricketer ICC hall of fame 2018 की सूची में शामिल है? गुड इवनिंग बच्चे, क्या हाल है? तो कौन सा cricketer ICC hall of fame 2018 की सूची में शामिल है? क्या करेंगे? ऑल ऑफ these करेंगे। भारत के Rahul Dravid, mister wall, Ricky Ponting punter और क्लेयर टेलर, ये तीनों के तीनों शामिल हैं cricketer ICC hall of fame में। अब आपके लिए होमवर्क है, अगर आपको पता हो तो बता दो कि आईसीसी हॉल ऑफ फेम में कितने भारतीय शामिल हैं, कितने भारतीय अब तक शामिल हुए हैं, कितने भारतीय शामिल हुए हैं, जल्दी। कितना भारत के पूर्व कप्तान राहुल द्रविड़, ऑस्ट्रेलिया के रिकी पॉन्टिंग और सेवानिवृत्त इंग्लैंड की महिला विकेटकीपर बल्लेबाज क्लेयर टेलर को डबलिन में एक शानदार समारोह के दौरान ICC cricketer hall of fame 2018 में शामिल किया गया था। ठीक है, आई बात समझ में? तीन लोगों को शामिल किया गया था। अगर मैं मैंने पूछा भारत से कितने, तो बताया नहीं अभी तक। भारत से 5 इंडियन है या 6 हैं? 5 है या 6 है? जल्दी से देखना, कंफर्म 5 इंडियन है। ये आपके लिए टास्क करा, मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए वीडियो खत्म होने के बाद। भारतीय संविधान में सुपर कैबिनेट के रूप में किसे जाना जाता है? जल्दी, सवाल नंबर 15। चलिए हिमांशु ठाकुर नाम ले लिया बच्चे आपका, अब ठीक है।
भारतीय संविधान में सुपर कैबिनेट के रूप में किसे जानते हैं? Super cabinet, PM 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 PM, Modi भी हैं, पर प्रेसिडेंट भी हैं, कैग भी किसी ने कहा। Okay okay, Sarfaraz group D का होगा बच्चा, तैयारी तो कर लो आप। सर सुपर कैबिनेट हम मोदी जी को जानेंगे, प्रधानमंत्री को सुपर कैबिनेट बोलते हैं। क्यों? क्योंकि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के चेयरमैन कौन होंगे? तो प्रधानमंत्री होते हैं। आर्टिकल नंबर 74 से मंत्रिमंडल की चर्चा, आर्टिकल नंबर 75 से प्रधानमंत्री की चर्चा, और इसे हम सुपर कैबिनेट कहते हैं। क्या कहते हैं? सुपर कैबिनेट कहते हैं। कैग को कैसे कहोगे? कैग का काम है कि क्रॉस चेक करना, यानी आर्टिकल नंबर 148 राष्ट्रपति द्वारा अपॉइंटमेंट, इनका कार्यकाल की बात करें तो 6 या 65 जो भी पहले होगा। मुख्य न्यायाधीश की बात करें 65 वर्ष तक बेचारा ये काम करेगा, इसके बाद रिटायर कर जाएगा। राष्ट्रपति की बात करें तो भैया राष्ट्रपति क्या है? ये कार्यपालिका प्रधान है, जबकि वास्तविक प्रधान कौन होगा? प्रधानमंत्री होगा। आई बात समझ में? आ गया समझ में? क्या था क्वेश्चन का जवाब? मजा आ गया। चलिए सिंपी प्रजापति का भी नाम ले लिया, मेरा भी नाम ले लो कोई, मेरा भी तो नाम ले लो, मेरा तो नाम लेते ना आओ कभी। सवाल नंबर 16 बताइए, आईसीसी ने टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 को स्थगित कर दिया है, अब यह कब आयोजित किया जाएगा? कब होगा? अक्टूबर नवंबर 2021 में। यार छोड़ दो नाम, जवाब बताओ, नाम मत लो। फरवरी मार्च 2021, जनवरी 2022 या दिसंबर 2020, क्या होगा बताओ? सवाल नंबर 16 का जवाब देखिए तो क्या निकल कर आता है? अक्टूबर नवंबर 2021 में होगा। सोचो यार, टी ट्वेंटी था, हमें लग रहा था धोनी खेलेंगे, बेचारे किस्मत की बात है, किस्मत की बात है, किस्मत की। अक्टूबर नवंबर 2021 में यह आयोजित किया जाएगा, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने 20 जुलाई 2020 को पुष्टि की कि चल रही कोविड 19 महामारी के कारण आईसीसी मेंस का T twenty world cup Australia 2020 में आयोजित किया जाना था, जो अक्टूबर नवंबर 2021 में स्थगित कर दिया गया है, ठीक है, बैन कर दिया गया है।
चलिए सवाल नंबर सत्रह, भारतीय नौसैनिक जहाजों ने 20 जुलाई 2020 को किस देश के निमित्ज वाहक हड़ताल समूह के साथ अभ्यास किया है? अरे मैं तो चाहता हूं धोनी बिल्कुल जब तक उम्र है तब तक खेलें। पता है इंडिया में होगा। तो यूएसए भारतीय नौसैनिक जहाजों ने 20 जुलाई 2020 को किस देश के निमित्त वाहक हड़ताल समूह के साथ साझा किया? तो यूएसए हैं। यानी सर भारतीय नौसेना के जहाजों ने 20 जुलाई 2020 को अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास संयुक्त राज्य अमेरिका की नौसेना के यूएसएस यूएसएस निमित्ज वाहक हड़ताल समूह के साथ एक पारित अभ्यास आयोजन किया। कहां? हिंद महासागर में। Lalji Tandon died on July 21st, 2020. He was related to which state? सवाल नंबर अठारह बताओ। लालजी टंडन किस राज्य से संबंधित हैं? जल्दी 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 बताओ। झटका लगा, गाना सुने हो ना? जोर का झटका, हाय जोरों से लगा, सुने हो ना गाना? गाना सुने हो ना? हाँ, हमारा एमपी नहीं बेटा, ये तुम्हारा एमपी नहीं है, यूपी से है। सवाल था कि किस राज्य से है, ये नहीं पूछा कि किस राज्य के राज्यपाल थे। सवाल तो देख लो कि बाबा ने पूछा क्या आपसे। मैंने पूछा क्या? मैंने पूछा किस राज्य से हैं। मैंने ये नहीं पूछा कि वो राज्यपाल किस राज्य के थे। आ गया ना मजा, झटका लगाना। इसलिए कहते हैं गाना सुना करो, उत्तर प्रदेश के थे ये, ठीक है। मनोदर्पण पहल किसने शुरू की है? सवाल नंबर 19। भाई हमारे क्लास में रहोगे तो ऐसा ही फायदा होगा, रेगुलर।
मनोदर्पण पहल किसने शुरू की है? रमेश पोखरियाल निशंक ने, जो एचआरडी मिनिस्टर हैं, अब इन्हें शिक्षा मंत्री कहा जाएगा। हरिद्वार से ये सांसद हैं, हरिद्वार से ये सांसद हैं। ठीक है सर, आप ऐसे चीटिंग करोगे तो मैं नहीं करूंगा। आपको खेलने किसने कहा जतीन? आराम से जाओ, टॉफी वॉफी खा के आओ। आपको खेलने किसने कहा? अब आराम से घर जाओ, टॉफी वॉफी खाओ, आराम से टॉफी वॉफी खा के आओ। फिर केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने इक्कीस जुलाई 2020 को नई दिल्ली में अपने मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण के लिए छात्रों को मनोसामाजिक सहायता प्रदान करने के लिए मनोदर्पण पहल शुरू की है। क्या किया? मनोदर्पण पहल शुरू किया था, याद रखना। सवाल नंबर 20, जोरम मेगा फूड पार्क किस राज्य में शुरू किया गया है? मेघालय, नागालैंड, सिक्किम, मिजोरम। सवाल नंबर 20, जल्दी। जोरम मेगा फूड पार्क की बात करें तो ये क्या होगा? जल्दी इसको खींच के लाओ यहां, ये बहुत दूर तक रह गया है। मिजोरम, ठीक है। यानी कौन किया था? तो हरसिमरत कौर बादल। अब जरा बताना कमेंट बॉक्स में बच्चे, हरसिमरत कौर बादल की बात करें, इनका संसदीय क्षेत्र कौन सा है? इनका संसदीय क्षेत्र कौन सा है? जल्दी, इनका संसदीय क्षेत्र कौन सा है? हरसिमरत कौर बादल का संसदीय क्षेत्र आपको बताना है। 21 जुलाई 2020 को मिजोरम में जोरम मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया, जिससे लगभग 25,000 किसानों को लाभ होगा और लगभग 5,000 रोजगार के अवसर पैदा होंगे, अवसर पैदा होंगे। आपको बताना है क्या संसदीय क्षेत्र कहां है, जल्दी। सवाल नंबर 21, भटिंडा पंजाब, भटिंडा पंजाब, बहुत बढ़िया, क्या बात है। हाँ, सेशन को लाइक भी नहीं करना, सेशन को लाइक भी नहीं करना, पाप लगेगा। लाइक करते नहीं हो यार, गलत बात ना।
नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 18 जुलाई को मनाए जाएंगे। नेल्सन मंडेला को गांधी का, अफ्रीका का गांधी कहते हैं, अफ्रीका का गांधी कहा जाता है, अफ्रीका का गांधी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चे? अफ्रीका का गांधी कहते हैं। समझ में आ गया? चलिए सवाल नंबर 22, Which of the following companies have announced 33,737 crore investment in Reliance Jio? 22. Reliance Jio ने तैंतीस हजार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए निवेश करने की घोषणा की है। कहां? गूगल। सर मैंने आपको, अरे प्रियंका कुछ नहीं होगा, आप नौकरी लो जल्दी, शादी वादी करो नौकरी लेके। रिलायंस इंडस्ट्री ने 15 जुलाई 2020 को अपनी 43वीं वार्षिक बैठक आयोजित करती है और वहां अध्यक्ष साहब मुकेश अंबानी ने पुष्टि की कि गूगल जियो प्लेटफॉर्म में 7.7% हिस्सेदारी के लिए तैंतीस हजार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए का निवेश करेगा। ठीक है, सवाल number 23, Who has developed the P7 heavy drop system? P7 heavy drop system किसने विकसित किया है? अच्छा, सबके सीईओ याद कर लियो, क्या बात है। Jeff Bezos. P7 heavy drop system किसने विकसित किया है? HAL, Hindustan Aeronautics Limited ने, HAL ने। किसने किया है? HAL ने। कि डीआरडीओ ने किया है? किसने किया है? My mistake, DRDO किया ना बच्चे, डीआरडीओ, बिल्कुल सही, डीआरडीओ। तो देखो डीआरडीओ ने P7 heavy drop system विकसित किया है जो IL-76 विमान से 7 टन वजन वर्ग तक के सैन्य स्टोर को गिराने में सक्षम है। प्रणाली पूरी तरह से स्वदेशी है और एल एंड टी द्वारा निर्मित की जा रही है, एल एंड टी द्वारा निर्मित की जा रही है। ठीक है, आगे देखो, कहता है किस राज्य सरकार ने मास्क नहीं पहनने वालों के लिए रोको टोको अभियान शुरू करने का फैसला किया है? झारखंड, एमपी, महाराष्ट्र, यूपी। सवाल क्या होगा?
किस राज्य सरकार ने मास्क नहीं पहनने वालों के लिए रोको टोको अभियान शुरू करने का फैसला किया है? जल्दी। रोको टोको अभियान। अब देखो झारखंड था, उसने एक लाख का फाइन लगाया और मास्क नहीं पहनने वालों के लिए मध्य प्रदेश है। बच्चे रुकना, वेट करना, टेक्निकल चीज जरा मुझे मिस्टर इंडिया बना दिया जाए। और पता ये, अब ये समझना कि झारखंड सरकार ने एक लाख रुपए का फाइन लगाया था। अब ये रोको टोको अभियान पता क्या है? रोको टोको अभियान है कि बीस रुपया लगेगा आपसे वसूलेंगे, अगर आपने मास्क नहीं पहना है तो बीस रुपया लो और मास्क दो, बीस रुपया लो और मास्क दो, बिल्कुल यही योजना है। तो मध्य प्रदेश सरकार ने मास्क नहीं पहनने वालों के लिए रोको टोको अभियान चलाने का फैसला किया है। अभियान के तहत चुनिंदा स्वैच्छिक संगठन उन लोगों को मास्क प्रदान करेंगे जो सार्वजनिक स्थानों पर मास्क नहीं पहनते हैं। उनसे प्रति मास्क बीस रुपया वसूला जाएगा, बीस रुपया वसूला जाएगा। ठीक है, आई बात समझ में? दस जुलाई को जारी किए गए यूनाइटेड किंगडम के सरकारी आंकड़ों के अनुसार, ये कहां चला गया? अच्छा यहां देखो, सवाल नंबर पच्चीस, वो क्या है मैं बता दूंगा। India has become the second largest source of FDI in which country? सवाल नंबर पच्चीस, इंतजार आपका, ओके। तो एफडीआई का दूसरा सबसे बड़ा स्रोत बन गया कौन? यूके। भारत किस देश में, किस देश में समझना, भारत किस देश में एफडीआई का दूसरा सबसे बड़ा स्रोत बन गया है? तो यूके का। यानी कहता है बच्चे कि 10 जुलाई को जारी किए गए यूनाइटेड किंगडम के सरकारी आंकड़ों से पता चला कि भारत 120 परियोजनाओं में निवेश करके यूनाइटेड किंगडम में 5429 नई नौकरियों का सृजन करके ब्रिटेन में एफडीआई का दूसरा सबसे बड़ा स्रोत बन गया है, दूसरा सबसे बड़ा स्रोत बन गया यूनाइटेड किंगडम का।
ठीक है, तो ये था आज का सेशन। 25 में से सवाल कैसे लगे बताओ। अब अब उस 25वें सवाल में अब बताओ, अगर मैं mp jail prahari की तैयारी करूं या फिर delhi police की तैयारी करूं, क्या ssc की तैयारी करने से हमारा ये एग्जाम क्लियर नहीं होगा? जरा कमेंट बॉक्स में बताना। फर्स्ट यूएसए बिल्कुल नहीं, नहीं हमारा बताओ ssc की तैयारी करने से MP, Delhi police, DRDO, railway तैयारी नहीं होगा? बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा अगर आप ढंग से तैयारी करते हैं तो। तो हमारे दो कोर्स आए हैं, आज से ही लाइव हुआ है ssc फाउंडेशन कोर्स में इंडियन ज्योग्राफी और रेलवे में चैप्टर वाइज साइंस। तो ऑल इन सब्सक्रिप्शन लेने के लिए, कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना हो, चाहे आप बैंक की बात करें, ssc की बात करें, और बच्चे हमारे तीन कोर्स चल रहे हैं अनअकैडमी पे, तीन कोर्स हमारे अनअकैडमी पे चल रहे हैं। तो सर कौन कौन सा? पहला कोर्स चल रहा है बच्चे, पहला कोर्स देखोगे तो ग्यारह बजकर पांच मिनट सुबह में स्पेशल क्लास पहला, दूसरा पांच बजकर पैंतीस मिनट में, तीसरा दस बजकर पांच मिनट में आपको ये स्पेशल क्लास बिल्कुल फ्री, यानी आपको कोई पैसा नहीं देना, बस अनअकैडमी लर्निंग ऐप होना चाहिए। वहां पर मेरे प्रोफाइल को ढूंढना, रोहित कुमार सर्च करना, सर्च करने के बाद आप देखना बिल्कुल आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो फिर सर जुड़े कैसे? सबसे सिंपल तरीका, मोबाइल में गूगल गूगल प्ले स्टोर होगा, जाना वहां पे अनअकैडमी लर्निंग ऐप सर्च करना, सर्च करने के बाद सर्च करने के बाद जैसे सर्च करोगे, सर्च करने के बाद ओपन करना, ओपन करने के बाद अपने मोबाइल नंबर डालोगे, गेट ओटीपी पे क्लिक करना। जैसे ओटीपी पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद अब कहेगा सर गोल अपने, तो सबसे पहले ssc एग्जाम सेलेक्ट करना या रेलवे एग्जाम, जो भी आपका गोल होगा, मेरे नाम को सर्च करना रोहित कुमार, जैसे सर्च करोगे फिर मुझे फॉलो कर लेना, ये स्पेशल क्लास मिल जाएंगे। लेकिन अगर जो मेरे कोर्स देखने को मिला है आज, ssc में इंडियन ज्योग्राफी और रेलवे में चैप्टर वाइज जो साइंस है, तो अपना गोल सिलेक्ट करना ssc एग्जाम। इसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना, जैसे क्लिक करेंगे अब वो पूछेगा कितने मंथ के लिए, तो मैं हमेशा कहता हूं कि सर लंबा सब्सक्रिप्शन लेना बेटर होता है, लंबा सब्सक्रिप्शन लेना बेटर होता है। क्यों? क्योंकि आपको प्री और मेंस दोनों देखने होते हैं, साथ ही साथ gs के साथ आपको मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे बिल्कुल, इसके लिए कोई पैसा नहीं देना आपको। तो सपोज मानो कि आपने ट्वेल्व मंथ सेलेक्ट किया और रेफरल कोड होगा तो B A B A one zero Baba ten use जैसे करेंगे हम, अप्लाई करेंगे, छह हजार घट कर ये क्या हो जाएगा फाइव फोर डबल जीरो। अगर चौबीस मंथ के लिए जुड़ते हैं बहत्तर सौ है, ये घटकर हो जाएगा सिक्स फोर एट जीरो, ठीक है। प्रोसीड टू पेमेंट करेंगे तो अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो ईएमआई का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, अदरवाइज अदरवाइज आपको डेबिट कार्ड यानी जिसे हम एटीएम कहते हैं, वन टाइम पेमेंट करना पड़ेगा। या फिर अगर आपके पास नेट बैंकिंग है या गूगल पे है तो आप कर सकते हो। बस रेफरल कोड याद रखना B A B A one zero, इसमें से कोई भी स्पेस नहीं है। जरूर करिएगा, बेल बटन को हिट करिएगा ताकि जब भी क्लास हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया, जय हिंद।